Hello everyone, welcome to my wife channel, Alak Niranjan Music Academy, today's harmonium tutorial lesson, very popular guru, bhajan, song, composition and notation, scale notes, western music recording, c, d, e, f, f sharp notes, and Indian classical music recording, sa, re, ga, ma, यानि पहली काली, दूसरी काली, तीसरी काली, मह स्वर को सा मान कर, आज का harmonium tutorial lesson हम complete करनेंगे, आईए सबसे पहले इसमें लगने वाले स्वरों को समझते हैं, सारे गा कुमल मागा, रे सानी धापा, बहुत ही कम सोरों पर अधारित, यानि सा इसके नोट से, ascending mode में, बढ़ते हुए करम में, रे, ग, और म, तीन स्वर, 1, 2, 3, और सा से घड़ते हुए करम में, यानि descending mode में, नी, धा, और प, देखें कितना सुन्दर इसका composition है, सा से आगे बढ़ते हुए करम में, सा से, 1, 2, 3, एक, दो, तीन स्वर आगे, और तीन स्वर पीछे की तरब, नी, धा, प, आएए, सुरू करते हैं, लो ओक्टेव, यानि मंदर सब्तक के पस्वर से, सा, नी, धा, प, गूरु वचनों को रखना संभाल के, एक एक वचन में गहरा राज है, जिसने जानी है महिमा गुरू की, उसका डूबा कभी ना जाहाज है, ये अस्थाई की लिरिक्स है, अब इसके साथ ही साथ मैं, इसका नोट्स भी साथ साथ आपको बताता चलूँ, कैसे, गूरु वचनों को रखना संभाल के, पपधा सासा सारे सागागा, गूरु वचनों को रखना संभाल के, पपधा सासा सारे सागागा, गूरु वचनों को रखना संभाल के, पहली लाइन, दूसरी लाइन रखिए, एक एक वचन में गहरा राज है, गागा गामा गरे सानी सारे, इक एक वचन में गहरा राज है, गागा गामा गरे सानी सारे, दूसरी लाइन, तीसरी लाइन देखिए, जिसने जानी है महिमा गुरु की, गरे सा गरे सा मारे सानी, फिर से देखे, गरे सा गरे सा मारे सानी, लिरिक्स, जिसने जानी है महिमा गुरु की, और चौथी लाइन, उसका डूबा कभी ना जहाज है, परे रे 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 गरे सा, परे रे रे रर गरे सा, ये कंप्लीट अस्थाई है, पैटर्न, आए इसको दुबारा समझते हैं, गुरु वचनों को रखना संभाल के, पापधा सा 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 सारे सा गागा, एक एक वचन में गहरा राज है, गागा गामा गरे सानी सारे, जिसने जानी है मही मा गुरु की, गरे सा, गरे सा, मरे सानी, उसका डुबा कभी ना जहाज है, पारे रे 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 गरे सा, ये चार लाइन को आप कांट्रियू आप देखें, गुरु वचनों को रखना संभाल के, गुरु वचनों को रखना संभाल के, एक एक वचन में गहरा राज है, जिसने जानी है मही मा गुरु की, उसका डुबा कभी ना जहाज है, पुरु वचनों को रखना संभाल के, पुरु वचनों को रखना संभाल के, गुरु वचनों को रखना संभाल के, एक एक वचन में गहरा राज है, जिसने जानी है मही मा गुरु की, उसका डुबा कभी ना जहाज है, यह कंप्लीट अस्थाई का पैटर्न हो गया, अब नेक्स्ट अंत्रा की एक लाइन आप को मैं बता रहा हूं, उसके बाद सेश अंत्रे सभी इसी पैटर्न पे गाये जाएंगे और बजाये जाएंगे, तो अंत्रा का वन पैटर्न आप सीख लेंगे, पूरी भजन की कॉम्पोजिशन कंप्लीट हो जाएगी, आईए, शुरू करते हैं, गाइसके लसे, दीप जले ओ अधेरा मिटेना, ऐसा कभी नहीं हो सकता, और सेम इसी लाइन पे, यानि इसी सोर पे राधारित, सेकेंड लाइन, ग्यान सुने ओ वी वेके बढ़ेना, ऐसा कभी नहीं हो सकता, बस ये अंतरा है, पुन्ह एक पर देखें, दीप जले ओ अधेरा मिटेना, ऐसा कभी नहीं हो सकता, ग्यान सुने ओ वी वेके जगेना, ऐसा कभी नहीं हो सकता, ये अंतरा कंप्लिट हो गया, अब नेक्स लाइन फिर अस्थाई के पेटन पे, यानि सा नी धा पैसकेल से, जिसकी रोशनी से रोशन जहान है, नोट्स क्या लगा, पापाधा सासा सारे सागागा, जिसकी रोशनी से रोशन जहान है, ओ फरिस्ता बड़ा ही महान है, जिसने जानी है महिमा गुरू की, गुरू वचनों को रखना संभाल के, एक एक वचन में गहरा राज है, जिसने जानी है महिमा गुरू की, उसका डूबा कभी ना जहाज है, उसका डूबा कभी ना जहाज है, उसका डूबा कभी ना जहाज है, ये कम्पलीट हो गया, अब आप इस हार्मनियम टॉटोरियल से इस गुरू भजन को सिखिए, उसके बाद फिर एक नए भजन का लेकर मैं आपके सामने उपस्तित हूँगा, तब तक के लिए आप सबी लिगों को जय सिर्राम,